Assalamu alaikum viewers, welcome to Indus Nurses Preparation Academy. This is me Nasir Manzoor and today we are going to talk about the vital sign. आज के हमारे लेक्चर में हमारा टॉपिक है वाइटल साइन। वाइटल साइन क्या होते हैं? The vital sign are measurement of the body most basic function. Vital sign basically हमारी बॉडी की मेजरमेंट होती है और हमारी बॉडी के मोस्ट बेसिक जो फंक्शन होते हैं उन वजह से वाइटल साइन हम उन्हें बोलते हैं। अब मेजरमेंट किस तरह से होती है कि हमारे पास ज़ाहिर बात कोई डिवाइस होती है उसके साथ हम मेजर कर रहे होते हैं। जैसे हमारा टेम्परेचर आ गया, थर्मामीटर से मेजर करते हैं, और पल्स हो गई हमारी, रेस्पिरेशन, ब्लड प्रेशर, ये चार बेसिक हमारे वाइटल साइन है। इसे हम फोर वाइटल साइन भी कहते हैं और साइन ऑफ our life भी कहते हैं। सबसे पहले बॉडी टेम्परेचर आ जाता है। बॉडी टेम्परेचर को देख लेते हैं। The body temperature is the degree of heat maintain by the body. Basically ये डिग्री कहलाती है हमारी जो हीट होती है उसकी, और जो हमारी बॉडी उसे मेंटेन कर रही होती है हर टाइम पे। और ये एक बैलेंस होता है, it is balance between heat produce and heat loss. कितनी हीट प्रोड्यूस हो रही है और कितनी लॉस हो रही है, उनके बीच में जो एक बैलेंस होता है वो कहलाता है बॉडी टेम्परेचर। हम कहते हैं ना कि cold, degree of coldness and degree of heat is called body temperature. मतलब इनकी जो डिग्री कहलाती है उनमें बैलेंस हो रहा है उसको हम बॉडी टेम्परेचर कहते हैं। और अब ये हम देखते हैं कि हम ये कहाँ कहाँ पे देखते हैं और कि कौन सी रेंजेस पे ये नॉर्मल कहलाते हैं। सबसे पहले हमारा बॉडी टेम्परेचर ओरल कॉमनली जो पहले यूज़ होता था, आजकल इसको हम नहीं कर रहे ड्यू टू इन्फेक्शन और अनहाइजीनिक थर्मामीटर। तो ओरल में 37 सेल्सियस, अच्छा सेल्सियस को पहले सेंटीग्रेड कहते थे, अब ये सेल्सियस ही है स्टैंडर्ड लैंग्वेज में, और फ़ारेनहाइट वही है 98.6 ये ओरल में आ जाता है। रेक्टल में 37 पॉइंट सेल्सियस और 99.6 फ़ारेनहाइट चेक करते हैं, नॉर्मल रेंज है। और एक्सिलरी में भी 36.4 सेल्सियस और 97.6 फ़ारेनहाइट। ये बेसिकली नॉर्मल रेंजेस हैं, ये हमारी कमीशन में आती हैं कि भाई ये कितने तक नॉर्मल है रेंज, रेक्टल में कितना होता है, ये हमें याद रखनी चाहिए। फिर आगे बॉडी टेम्परेचर को डिफाइन कर रहा है कि the normal body temperature depends on when, where and in whom. जो नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर होता है वो डिपेंड करता है कि आप कहाँ पर हो, मतलब आप कब चेक कर रहे हो, कहाँ पर हो और किसका चेक कर रहे हो। तो ये तीन जो क्वेश्चन दिए हुए हैं, when, where and होम, तो बेसिकली इनको नज़र रखते हुए इनका ये मतलब होता है कि मिसाल के तौर पे आप एक्सरसाइज करके आ गए, ठीक है, कब कर रहे हो एक्सरसाइज कर रहे हो, वेयर आप गर्मी में हो या आप सर्दी में हो उस वजह से कर रहे हो, आप किस में चेक कर रहे हो, बड़ों में कर रहे हो, एडल्ट में कर रहे हो, ये इन चीज़ों पे वेरी करता है कि इनके डिफरेंट आ सकता है बॉडी टेम्परेचर, ठीक है। इट इज़ मेजर्ड, हम मेजर करते हैं, body has a regulating system, body का एक रेगुलेटरी सिस्टम होता है, टेम्परेचर को रेगुलेट कर रहा होता है। फिर हमारे पास दो टेम्परेचर होते हैं, एक कोर टेम्परेचर होता है जो हमारा विद इन द बॉडी होता है, दूसरा सरफेस टेम्परेचर होता है। वो दोनों हमारा हीट रेगुलेटरी जो सिस्टम है वो कंट्रोल कर रहा होता है।
और ये वेरी डिपेंड करता है कि आप हीट कितनी प्रोड्यूस हो रही है या एंड द ब्लड फ्लो कितनी आ, हमारी हीट जो है वो हीट लॉस हो रही है हीट प्रोड्यूस हो रही है उसका यहाँ पे मतलब आ जाता है। Due to this slight fluctuation इनकी वजह से आ, मतलब हमारी आ, मिसाल के तौर पे when where कब हम चेक करें उनकी वजह से अगर स्लाइट फ्लक्चुएशन आ जाती है मतलब ऊपर नीचे हो जाता है तो हमारा बॉडी टेम्परेचर की रेंज रखी गई है कि यहाँ तक नॉर्मल हम कंसीडर कर सकते हैं थर्टी सेवन सेल्सियस और नाइन्टी नाइन फ़ारेनहाइट अब ठीक है। फिर आ जाता है हमारा फीवर। फीवर जो है उसे हम पायरेक्सिया भी बोलते हैं। इसका मतलब होता है कि बॉडी टेम्परेचर हमारा नॉर्मल से ऊपर चला गया है इसको हम फीवर कहते हैं। फिर सेकंड नंबर पे हाइपोथर्मिया ये कुछ टर्म है। अगर ब्लड हमारा टेम्परेचर अगर लो हो जाए नॉर्मल लेवल से 95 पे आ जाए 35 पे आ जाए तो हम हाइपोथर्मिया से कंसीडर करते हैं। उसके बाद आ जाता है हमारा हार्ट रेट जो सेकंड वाइटल साइन है हमारा। हार्ट रेट को देख लेते हैं। When the ventricle left ventricle contracts it force about the 70 ml of blood into aorta and the arteries. The walls of the arteries being elastic expand to added amount of blood passes. अच्छा इसका ये मतलब है कि जब हमारी लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होती है और वो फोर्स करती है हमारे 70 ml जो ईच हमारी बीट पे हमारा ब्लड बेसिकली हार्ट पंप करती है एओर्टा या आर्टरीज के अगेंस्ट तो हम उसे हार्ट वहाँ पे जो एक जनरेट होती है फोर्सेस उसको हम हार्ट रेट कहते हैं। अब जो आर्टरीज़ की इलास्टिसिटी होती है या वो एक्सपेंड होती है, ठीक है, एडेड अमाउंट भी जा सकता है जो ब्लड का होता है, और ये only to expand again with next wave of the blood, फिर ये रिलैक्स होगी, फिर ज़ाहिर बात है फिर इसको एक एक्सपेंडेशन लेनी होगी, ठीक है। This expansion and recoil of the arteries, expansion हुई फिर रिकॉइल वापस उसी टाइम पे आ गई with the next wave of the blood, ये हमने डिस्कस कर लिया। ये जो चीज़ होती है, ये जो मरहला होता है वो इंडिकेट कर रहा है द फ्रीक्वेंसी हार्ट रेट, मतलब ये कितनी बार हो रहा है, ठीक है, एक मिनट में कितनी बार हो रहा है, तो फिर हम उसे क्या कहते हैं, हार्ट रेट कहते हैं। और नॉर्मल हार्ट रेट हमारा होता है 60 टू 100 बीट्स पर मिनट, एवरेज 72 हम बीट्स पर मिनट कहते हैं। पल्स को आगे हमने डिफाइन किया कि पल्स कहाँ पे हम बेसिकली चेक करते हैं। Pulse can be felt by the fingers, finger के साथ करते हैं, on point where on the artery cross bone close to the surface of skin. Basically हम पल्स कहाँ पे चेक करते हैं कि हमारी फिंगर से चेक करते हैं और आर्टरी जो हमारे बोन के ऊपर से गुजर रही होती है स्किन के सरफेस पे, हम बेसिकली वहाँ पे असेस करें। अब ये यहाँ पे लोकेशन और पल्स चेकिंग की दी हुई है कि कहाँ कहाँ पर हमारी पल्स लोकलाइज होती है और पल्पेबल होती है, हम चेक कर लेते हैं। हमने ये पढ़े भी हैं, रेडियल रिस्ट पे होती है, टेम्पोरल ब्रेन के बोन पे होती है, कैरोटिड हमारे नेक की साइड पे होती है, ब्रांकियल एल्बो पर होती है, फिमोरल जो होती है हमारी ग्रोइन एरिया पे होती है, टिबियल हमारी मेडियल मेलुसिस में होती है और पॉप्लिटल हमारी नी के बैक में होती है, डोर्सल पेडल हमारी फुट में होती है। ये लोकेशन है। फिर फिर हम पल्स को डिफाइन कर रहे हैं कि ये चेकिंग होती है रिदम की, रिदम को हम देख रहे होते हैं, रेट को, वॉल्यूम को, थ्रोबिंग अगर आर्टरी कितना अगेंस्ट मतलब बोनी प्रोमिनेंस के अगेंस्ट कितना ब्लड फ्लो पुश कर रही है बेसिकली। ये हो गया हमारा हार्ट रेट। फिर हम देख लेते हैं रेस्पिरेटरी रेट को। रेस्पिरेटरी रेट बेसिकली क्या होता है कि ये एक्ट ऑफ ब्रीथ होता है ऑक्सीजन का और ब्रीथ आउट होता है कार्बन डाइऑक्साइड। मतलब आपने कितनी बार ब्रीथ ली, मतलब ऑक्सीजन अंदर ली और कितनी बार आपने एक्सपेंड की कार्बन डाइऑक्साइड। बेसिकली इनके बीच में मतलब हम एक ही काउंट करते हैं, ब्रीथ और कार्बन डाइऑक्साइड आउट को एक ही बार काउंट करते हैं, ठीक है। Respiratory rate is a number of time a person breathe in a minute. One breath include both inspiration expiration. जो मैंने आपको अभी बात बताई कि इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन को हम क्या कहते हैं, वन ब्रीथ बोलते हैं, ठीक है। ये नहीं होता कि एक ब्रीथ इन किया तो वो अलग हो गया और ब्रीथ आउट किया ये अलग, नहीं, ये एक ही चीज़ होती है, ठीक है। नॉर्मल रेस्पिरेशन रेट जो होता है एडल्ट का 12 टू 20 ब्रीथ पर मिनट होता है। फिर हमारे पास टर्म्स आ जाते हैं रेस्पिरेशन के, टेकीपनिया अगर रेस्पिरेटरी रेट बढ़ा हो नॉर्मल से, ब्रेडिपनिया अगर नीचे हो कम हो, और एपेनिया अगर बिल्कुल ही सांस नहीं आ रहा हो या बंद हो गया हो, डिस्निया मतलब डिफ़िकल्टी हो रही हो या लेबर्ड ब्रीथिंग भी कहते हैं कि भाई सांस लेने में मुश्किल हो रही है, ठीक है, ये हमारा रेस्पिरेटरी रेट कहलाता है। फिर लास्ट में हमारा आ जाता है the blood pressure. Blood pressure basically वो भी मेजरमेंट हमारी होती है प्रेशर प्रेशर की, और ये force of blood against the wall of your artery, मतलब ब्लड का कितना फोर्स लग रहा है आर्टरी के वाल के अगेंस्ट, हम बेसिकली ब्लड प्रेशर उसे कहते हैं। सिस्टोलिक प्रेशर तब कहलाता है जब हमारी आर्टरीज जो होती हैं वो पुश करती हैं ब्लड अगेंस्ट बॉडी, मतलब बॉडी की तरफ जब पुश करती हैं वो सिस्टोलिक प्रेशर कहलाता है। और डायसिस्टोलिक प्रेशर जब आर्टरीज हमारी रिलैक्स होती हैं, रेस्ट करती हैं, ठीक है, मतलब कि एक बार पुश किया फिर ज़ाहिर बात है वो वापस अपनी जगह आएंगी तो वो डायसिस्टोलिक कहलाएगा। अच्छा, जो आ, हमारा नॉर्मल ब्लड प्रेशर होता है हेल्दी एडल्ट का वो 120 बाई 80 एम एम एच जी होता है, और अगर ब्लड प्रेशर 140 टू 90 अगर आ जाए तो हम उसे प्री हाइपरटेंशन कहते हैं। अगर ब्लड प्रेशर हमारा 140 और 90 से अबो चला जाता है तो वो हाइपर हाई ब्लड प्रेशर कहलाता है। फिर हाइपोटेंशन हमारा 90 टू 62 से अगर लोअर आ जाए तो वो हमारा हाइपोटेंशन। आज के लेक्चर में हमने वाइटल साइन डिस्कस किए और तब तक के लिए इजाज़त दें, आप लोगों का शुक्रिया।